अभी तक रूस के लिए का अच्छी बात ये थी कि कई नेटो सदस्य देश युक्रेन का खुल कर साथ देने के लिए तैयार नहीं थे कोई न कोई कारण बता कर कुछ नेटो देशों ने युक्रेन की मदद से अपना हाथ पीछे खीच लिया था लेकिन रूस जिस तरह से नेटो और बाल्टिक राजियों को धम की और जेतावली दे रहा है उससे वो खुद के लिए मुसीबत खड़ी कर रहा है अभी हाली में रूसी राश्कती पुतिन के एक सायोगी ब्लादिमीर सोलोगयोग ने फिल्लाइन के साथ ही पोलेंड की राज़ानी वार्सा को भी रूसी क्षेतर बताया है और दावा किया कि रूस इसे ले कर रहेगा इसके बाद से रूस और पोलेंड में और तनाव बढ़ गया है अब पोलेंड अपने एर डिफेंस सिस्टम के जरीए रूसी मिसायलों को मार गिराने पर विचार कर रहा है पोलेंड के विदेश मंतराले के प्रवक्ता पावल व्रोंस्की ने बुद्धुवार को बताया कि इस मुद्धे पर कानूनी और तकनीकी दिश्रकोर से विचार किया जा रहा है अभी कोई पक्का देरड़े नहीं लिया गया है अभी बले ही रूस सिर्फ युक्रेन पर हमला कर रहा है लेकिन जिस तरह से उसकी तरफ से बयानबाजी हो रही है उससे नीटो देश भी अपनी सुरक्षा को लेकर चिन्तित है यही बज़ा है कि युक्रेन पर बड़े पैमाने पर किये जा रहा है रूसी मिसाइल हमलों के दोरान वार्सा को अपने हवाई ख्षेतर की रक्षा के लिए अपने लड़ाकों इमानों को तैनात करने के लिए मजबूर होना पड़ा है पोलेंड ने कहा कि पश्चमी युक्रेन पर दागी गई रूसी मिसाइले कई बार उसके हवाई ख्षेतर में दाकिल हुई है हाला कि रूस का कहना है कि यह रूस पैट आकस्मिक थी लेश्वंत्राले के प्रवक्ता व्रोंस्की ने कहा कि युक्रेन ने युक्रेन क्षेतर में रूसी मिसाइलों को मार विराने के लिए पोलिश एर डिफेंस सिस्कम का उपयोग करने का सुझाओ देने के लिए पोलेंड से संपर किया दरसनी ये चर्चा तब शुरू हुई जब मार्च में रूस ने युक्रेट पर मिसाइल दागी और वो पोलेंड के हवाईक शित्र में प्रुवेश कर गई युक्रेट पर दागी गई रूसी मिसाइल 1200 फिट की उचाई पर थी और ये ओसेडो शेहर के पास 49 सेकंड के लिए पोलेंड के हवाईक शित्र में प्रुवेश कर गई ऐसे पे पोलेंड कभी भी रूसी मिसाइलों का शिकार हो सकता है अब रूस ने ऐसा जान बुचकर किया था यान जाने में लेकिन पोलेंड की चिंता तो बढ़ी गई उसके बाद रूस ने पोलेंड की राजधानी पर भी दावा कर दिया इससे थोड़ा बहुत बचा हुआ विश्वास और भी खत्म हो गया प्रुवक्ता व्रोंस्की ने कहा कि अधिकारी उक्रेन के उपर रूसी मिसाइलों को मार गिराने के कानूनी पहलीओं पर चर्चा कर रहे हैं लेकिन उन्होंने ये भी स्पष्ट कर दिया कि पोलिश एर डिफेंस सिस्टम देश की सीमाओं के बाहर या कहीं और नहीं भेजा जाएगा इससे पहले बॉलेट के उप विदेश्वंत्री आंध्रिज सजेना ने कहा था थी उनका देश इस बात पर विचार कर रहा है कि क्या उसकी सीमाओं के करीब जाने वाली किसी भी रूसी मिसाइल को मार गिराया जाए उनके मताबिक नेटो इस बात का भी विश्लिशन कर रहा है कि क्या ऐसी मिसाइलों को तब मार गिराया जाना चाहिए जब नेटो सीमा के बहुत करीब हो पोलेंड के राष्ट्री सुरक्षा ब्यूरो के प्रमुख जिसेक सिवेरा ने अपने देश से नेटो हवाय शत्र की तरह जाने वाली रूसी मिसाइलों को पहले ही मार गिराने की वकालत की है बच्षा जाइलों को जाइलों कर दो एकालत की वकालत की है